कि को है लो दोस्तों में रोज तर प्लाव जुरा आप देखने बाद करने वाले हैं इनफ्रिक्स स्मार्ट सिक्स प्लस फोन के बारे में तो दोस्तों इनफ्रिक्स ने अपना जो है यह लो बजट फोन जो उतार देया है जोकि 10,000 की बजट रेंज के नीचे ही इसका प्राइ अच्छे बजट रेंज के फोन में जो होना चाहिए वो इसमें आपको देखने को मिल सकता है आज की वड़े में आपको इसी के बारे में बताने वाले क्या आपको इसमें खास देखने को मिलता है क्या आपको इसमें बुरा देखने को मिलता है क्या यह फोन आपके लिए बना आपको यह बताने के यह मैं बेचयान हो रहा हूं कि क्योंकि जो है इनफिनिक्स स्माट 6 प्लस फोन जो आया है यह 8000 की बजट रेंज में आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तों आट जार में यह फोन कैसा है वह आपको आगे बताऊंगा तो दोस्तों वीडियो में बने रह आपको इसमें की दोस्तों सब्सक्राइब और आपको पताएं कि डिस्पले कैसी है तो दूस्तों डिस्पले हम जो है गुड कहेंगे ब्यूड को नहीं कह सकते अगर हाँ है फुल अच्छी डिस्पले मानी जाएगी अब बात करते परसर देखने को मिलता है यह परसर हम कह सकते हैं कि यह व्यरी गुड़े अगर आप इस फॉन को गैमिंग के मामले में आपको थोड़ा निरास कर सकता है लेकिन अगर आप नोर्मल गैम मीडियम गैम अगर आप इसमें केहलेंगे तो दोस्तों अच्छा रैस्पॉंस आपको यह देने वाला है अगर हम बात करें इस फोन के ओपरेटरिंग सिस्टम की तो दोस्तों इस फोन में आप जो है एंडरी ट्वैल का गो एडिशन पर काम करने वाला जो है आपका इसमें आप लाइटली वर्जन वाले जो आप आते हैं माले लीजिए आपका जो फेस्बुक कइसे आप आते हैं यूट्री वर्जन वाले एप होते हैं वह नयुक्त नट गया के इस पंटरी की кा मैमोरी देखने को मिलति है और आपको इसमें योрьे इसन प्लक ये इसमें बहुत अच्छी बात दीग गई को बता है और आपका जो इंटर्ण और और एक्स्पेंड़ मेंवरी के बारे में की कैसी ए तो दोस्तों इसको पानसो बाटा जीबी बढ़ाने का उकसं देखने को मिल रहा है यह इसमें बहुत अच्छी बात दी गई है और चोशुट टीवी आगर आपको इंटरीनल मेमोरी तेफ म में मीलते हैं बहुत अच्छी बात दी है तीरीवी में पेसे यह तेघर निज्स कीमद मुद्ट और जो secondary lines वो आपका AI lens आपको इसमें देखनों को मिलता है तो दोस्तों इसको हम कह सकते हैं कि यह good जाता यह very good बन सकता था लेकिन अगर आपको 8MP भी देखनों मिल रहा है तो दोस्तों इसको भी हम ठीक ठाकी कहेंगे अगर हम बात करने इस phone के front camera वीड़ो लिंग तो आपको टेखेंस वाइवाट देखने हो साथ ओस्तुतिसने मिल रही है तो दूस्तों यह इसमें इसमें आपको एक शीज देखने हो मिलता है अब आपको मैं बता हूँ कि प्राईस इसका क्या है तो दोस्तो प्राइस आपको मालूम है इसका प्राइस है 7,999 रुपए यानि कि 8,000 रुपए का यह फोन आप खुझे देखने को मिलता है और अगर मैं आपको पताओं 8,000 में यह फोन कैसा है तो दोस्तो आठ जार में यह फोन जे बहुत अच्छा माना जाएगा इसमें आपक इसको बहुत अच्छा कह सकते हैं 8,000 की बजट रेंज में तो दोस्तो अगर आप एक अच्छा फोन पर्चेस करना चाहा रहेते हैं तो दोस्तो यह फोन आप पर्चेस कर सकते हैं हाँ मैं एक बात यह कह सकता हूं अगर आप हैविक के मामले में इस फोन को देखेंगे तो दोस्तो यह आपको जो है निराश करने ही वाल आप इसमें मीडम तरीके से गैमिंग करेंगे तो दोस्तो यह आपको अच्छा रहा सब्सक्रायब आपको फिलिप कार्ट पर देखने को मिल जाएगा आप इसको जह पर्चेस कर सकते हैं तो दोस्तों आयोप आपको यह वीडियो भी पसंद आए होगी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बैल आकर ना बात करता रहता हूं उनके जुबरी बाते हों आपके सामने रखते तो मैं मिलता हूं आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जह हिंद आप कर दो कर दो